ओम श्रीगणी श्रायना महा जय भूलेनाज जय शुपशक्ति वेल्कम बैक टो वर चैनल आज हमें एक विकली रीडिंग करने चारहे हैं के लिए जुसमें हम देखेंगे कि आने वाला हफता आप सब लोगों के लिए क्या चेंजिस लेकर आ रहा है यह एक जनरल रीडिंग ह और अगर आप पहली बार चैनल पर आ रहे हैं वेलकम यूँ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और बाकी की डीटेल्स अपॉइंट्मेंट के लिए यहां स्क्रीन पर आ रही है और डेली टारो डीरिंग के लिए आप हमें इंस्टा पे और फेस्बुक पे फॉलो कर स सकते हैं चलिए लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है तो लेट्स पेकन और देखते हैं काप्रिकॉर्ण आपके लिए ओवर और नर्जी क्या आ रही है फॉर्द अने वाले हबते में आप क्या चेंजिस एक्सपेक्ट कर सकते हैं वर्ड ओके सो आप कहीं दूर ट् के जिलसले में हो सकता है या ओवरॉल आपके रिलेशनशिप पाइस को चेंजिस आ रहे हैं सम्थिंग इस चेंजिंग जी हां एक बदलाव बड़ा बदलाव हो सकता है यह मूव्मेंट दिखाई दे रही है काफी इस हफते हो सकता है यह कुछ के लिए अगैन में रिपीट कर रहे हूं कोई ट्रावल से इंडिकेटेड हो सकता है या हो सकता है कि ओवरॉल इस लाइक अन्यू जर्नी आपकी लाइफ में एक नया फेस शुरू होता हुआ दिखाई दे रहा है और यह जो फेस है आपके लिए काफी अच्छे पॉजिटिव डिजर्ल्स लेकर आता है चलिए अब आपकी relationship की बात करेंwieं आप शुरू निंगाल ने की कोचिश कर रहे हैं वह सेुक्ता है आपके तर्ड पार्टी में है कुछ है, कुछ issues है, कुछ problems है, आप इसमें से इसको निकलना चाहते है, इसमें से पार करना चाहते है और हो सकता है कि आप किसी के साथ deal कर रहे हैं, आपको समझ नहीं आ रही कि कि आपको इस person का wait करना चाहिए या आगे भढ़ना चाहिए, what you should do, ऐसी energy दिखाए दे रही है, ह हो सकता है, जनके साथ आप deal कर रहे है, वो fire science हो सकते है, typical third party situation, ये person जगल कर रहे है, ये भी अपनी life में crossroads पे and so are you, हो सकता है किसी situation में, तो इनका जादा दिखाए दे रहे है कि ये, like, you know, दो तरफ इनका धिहान है, जगल कर रहे है, basically, so outcome भी है, avoiding each other, हो सकता है, ये जो connection ह है, आपका, it's like, कि या तो इतनी strong vibes है, कोई spiritual connection है, complicated connection है, जिसमें आप रहे नहीं पा रहे है, आप उसमें निकल भी नहीं पा रहे है, so basically, मुझे ऐसा लगता है, like, meant for each other, but the problem is कि और issues आ रहे है, okay, और problems आ रहे है, so in the future हो सकता, आप लोगों की एक दूसरे से बात हो, communication हो, connectivity ह हो, but यह नहीं कह सकते कि अभी फिलाल एकतम से होगा, okay, ऐसी energy, but definitely this person will come back, they will come back, क्योंकि पास से related to a person दिखाए दे रहे हैं, तो यह आपकी तरफ सरूर आएंगे, आप लोग connect करेंगे, but अगर आप desperately wait कर रहे हैं, तो I can't say कि इस हफते ही होगा, but यह future में हो सकता है, कि यह person आपकी तरफ आएं, और आप लोगों से बात करें, क्योंकि यह जो person है, अभी बहुत जादा repent कर रहे हैं, या हो सकता है, एक guilt है, और finances की वज़ह से कुछ problems आ रही है, या हो सकता है कि, you know, बहुत कुछ, like they are very secretive about themselves, बहुत secrets रखते हैं, open up नहीं करते, explain नहीं करते, उनके मन में क्या चल रहा है, बात ही नहीं करते हैं, मुझे लग रहा है, ऐसी energy दिखाए दे रही है, आपने आप तक रखते हैं, आपसे छुपाते हैं, तो शायद हो सकता है कल को, even finances को लेके हो सकता है, तो कल को हो सकता है आप लोगों की कोई बात हो, or maybe it's about you have two people, आप जिनके बार connection, but you will, you know, be together, आप लोग जरूर आप लोगों की बात होगी, communication होगी, ऐसी energy दिखाए दे रही है, चलिए, अब करियर की बात करते हैं कि, करियर वाइस क्या दिखाए दे रहा है, बने रहीएगा क्योंकि आगे हम और भी देखेंगे, कि what messages are coming through, वो आपकी लाव लाइस के ल I think again it's about a change, आपके करियर में change आ रहा है, हो सकता है आप, you know, like, there are two things, पहली बात तो change है, positive change है, outcome अच्छा है, but दूसरी ही तरफ मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ है जो आपके mind को बहुत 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 कर रहा है, हो सकता, it's like second source, कुछ आप अप्लाई कर रहे है, कुछ कर र बहुत कर रहे है, maybe it is about an opportunity, किसी चीज का आप इंतजार कर रहे है, आप उसकी वज़से आप स्थक है, आप मतलब आगे नहीं बढ़ पारे, that kind of energy we are getting, but of course वो जो भी है, मुझे ऐसे लगता है, finally it's about change कि आपकी लाइस पे जल्दी आएगा, जो आप चाह रहे है, जिस चीज क बारे में आप सोच रहे है, आपके माइंड में चल रहा है, second thought, second income, something online, या कुछ try कर रहे है, आपने तरफ से कोशिश कर रहे है, maybe it's about you know, like कुछ, you know, like कुछ, you know, like किसी से collaborate करना चाह रहे है, या हो सकता है, कुछ fix करना चाह रहे है, so वहां मुझे अचा लग रहे है कि कहना चाहते है, about your situation, ठीक है, उनकी तरफ से क्या guidance है, and we'll see, कि आपको क्या करने की जुरत है, situation में, okay, पहले तू देखते है, कि guidance क्या है, for your situation, आप चिस्पी situation में है, Capricorn, okay, so live in the present, बाबा कह रहे है, past को past में छोड़ दीजे, future unknown है, okay, so present right now, be in the moment, okay, you are not alone, आप अके साथ भ to take it, कोई आपके मदद करने की कोशिच कर रहा है, ठीक है, आपके soul group कोई हो सकते है, आपको जानते हो, पैचानते हो, somebody around you, जो आपकी मदद करना चाहते है, उनकी मदद को आपको accept करना चाहिए, but other than that, बाबा कहा रहे है, कि present moment में चीना सीखे, अगर आप बहुत ज़दा future क सोचेंगे, तो भी परशान होंगे, और past के बारे में सोचेंगे, तो भी परशान होंगे, so जो भी कुछ है, वो आच है, everything is myth, हर चीज मिथ्या है, बाबा ये भी कहना चाहते है, चलिए, ये तो हो गया कि overall, now it's also about that affirmation, you know, कि किस चीज पे आपको इस टाइम काम करने की किसी चीज को लेके, किसी परसन को लेके, किसी सिचुएशन को लेके, तो अपने मन में वो गिल्थ मत रखिये, I release any belief that no longer resistant my soul's growth, so आप आगे पढ़िये, और कोई भी अगर गिल्थ है, जो आपको hold back कर रहा है, don't let it, why? because वो ही चीज है जो आपकी growth में रुकावट पैदा कर अब वो क्या है, you know, आपका कोई belief है, आपका कोई अंध विश्वास है, disbelief है, sorry, आपका कोई disbelief है या अंध विश्वास है, जो आपको आगे नहीं बढ़ने देरा, जो आपको step forward नहीं करने देरा in your life, okay, and दूसरी बात है कि जब आपको पता है, you know, सिक्के के दो पहलू होत हैं, तो वो चीज, you know, it's like working on yourself, मुझे लगता है कि आप काफी हद तक अपने आप पर काम कर रहे हैं, आप बहुत कुछ, like, discover भी कर रहे हैं, and spirituality, ये वो, तो ये भी चीज आपको, like, अब अपने आप पे, focus करने की जुरूद है, कि चीजों को लेट को किजए और पास्ट मे बिलकुल में बाद जीना क्योंकि यहां एक नहीं जर्णी है आपके लिए, number 11 दिखाए देर, आप देख सकते है, prominent, 11, 11, हो सकता ही आपके लिए, हो, अब ये होता है, नहीं शुरुबार, number 2, okay, so it's basically about two roads, you have to choose, हो सकता है, कि दो रोज से आपको, choose, you know, हो सकता है, करनी पड आपते हैं, but जो अभी आपके सामते हैं, जो लगता है, आपको उसको चुनना चाहिए, आपको फोकस करना चाहिए, जो अभी आपको नहीं समझ आ रहा है, उसको लेट को करतेना चाहिए, तो ये थी आप लोगों की रीदिंग, I hope आपको पसंद आई हो, so sorry, do let me know in the comment section कि आ की और मैं मिलूंगी आप से अगले हफ्ते, तिल दे दे क्यों.